कि एलो प्रेंट टोती क्रेशन में आपका स्वागत है देखिए आज हम काना जी की एक नए डेजाइन की ड्रेस बना कर लेकर आए हैं हैं हमने इनकी ऊपर बेंट लगा दी हें हमने एक और दो नमबर के काना जी के लिए बनाई है और यह नहीं साब से कोई भी ले सकते हैं तो चलिए अभी हम इनको पहना के दिखाते हैं यहां से अभी हम इनको इस तरह से लेंगे और यहां से इनको पहना के यहां से हम इस तरह से हम इनको यहां से थोड़ा सा काईट कर देंगे ताकि इनकी जो चोली है वो अच्छे से इनको सेट ओले इस तरह बाज देंगे बहुत छोटे से हैं और उसी ही साफ से हमने इनकी जरस भी छोटी बनेगे ज्यादा लगे आपको यहां से लुजे तो आप इसको ठोड़ा सा खेंचके इस तरह से टाइट क्लेट अब हम यहां पर इनको ध्रेस पहना हैंगी यह देखें, द्रेस के लिए हमने थोड़ा सा चोली के हिसाब से काट दिया था, ताकि उमारी द्रेस जो उनको पहनाने में कोई मुश्कल नहीं, यहां पे भी हम इस तरह से गाच लाएं, यहां भी हम टाइट कर देंगे, ताकि हमारी जो कानाजी के वेल्ट है, वो बराबर स इसको हम इस तरह से अंदर की साइड में, थोड़ा से हमने यहां खुला रखा है, इसको अंदर की साइड में हम कर देखें, इस तरह से यह, इनकी जो ड्रेस है, तैयार हो गई है, पहन लिए हमनोंने, और यह हम यहां पे इनको छोटे से कानाजी को छोटी सी इस तरह से कि आशा है आप लोगों को अच्छी लगी होगी इनकी जैस आप हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें वेल आइकान दबा दें ताकि हमारी वीडियो आपको काइम पर मिलती है कि इतले स्टार्ट करते हैं कि कितना कपड़ा लिया कैसे हमने बनाया है देखे ब्रैंट दैस बनाने के लिए हम यहां पर दो इंच देखेंगी चौड़ा और पूरा हमने पट्टी पना जितना है उतना हमने ले लिया है देखे अब हम क्या करेंगे इसको इस तरह से इसके ओपर सिलाई लगाएगा तो क्या एससी तरह से इस तरह सर्ट कर लेजी थो कि क्यों अस्तर है कप्डरा है तो भी हमें संचर नहीं एक इनट से एक और च expectation तरह करें आप्टोस के तरह करेंगे और इस तरह हम रखके इसके ऊपर और सिलाई इतले हे जिए करके rock तरह निए मैंसेerm Stevens करके दिखाते हैं एक कि स्पर सेता करके दिकांगे आप उपर हम धिस तरह करेंगे और इसके उपर इस तरह रखे हैं इस तरह हम रख्के इसके उपर वापर सिल लगा हम दिखाते हैं उपी जैदे आठ यहाँ पे इसलाई लगा दे का पुरा सिलाई हम रहाँ लगा लिया और हम इस यहाँ करेंगी और इसके उपर सिलाई लगा कि अज़ना से अलब चाहें से पूबтовर प्रेस भी लगा सकते हैं और चलिए दिखाते हमने आप आप सिलाई लगा लगा लेखिंगर हम ने यहां पडियां तेयार कर लिया इस तरह हम ने यहां पर पटियां तेयार कर लिए अब हम इसको काटेंगे यहां पर अभी हम चार एंच की लंबाई रखके अब हम यहां पर चार एंच का इसको रखके अब हम इसके पीस करेंगे चली अभी हम चार एंच की पीस करके दिखाते हैं इस तरह पूरे पीस में जितनी हमने पटियां बनाई है सब पे हम चार चार एंच का निशान लगाके सारी पटियां हम इस तरह काटे हैं तो चलिए सब काट के दिखाते हैं आप इधे कि प्रेंट हमने यहां पर इतनी पटियां त्यार कर लेंगे अब हम क्या करेंगी इसको इस तरह से पकरेंगे और इस तरह से रखके इसके उपर और इसको हम यहां से फोल्ड कर देंगे और यह हमारा जो ग्लू का हिस्सा है वह पोना पोरा का पोरा अन्दो चला लाइए यस तरह से हम सिलाई लगा पर आपको इस तरह इस तरह उपर रखेंगे इस Whew तो से चली होना किया लगायें तो सारी पटियों की शलाय लगाके हम दिखाते हैं पर सारे श क्या से देखें तयार कर लिए तो यहां तयार कर लिया है अब हम यहां पर इसनिया वेस बनाना है चाहे तो आपको क्रें चाहिए इस यह हमारे चार फोल्ड करेंगे यहां से हम चार पॉइंट से एक कम जहां से हम निशान लगा है इसी तरह हम यहां पे रखके निशान लगा पूजाएं इसको चार से एक कॉइंट कम करके हम यहां पे देखे निशान लगा है अब हम यहां से इसी तरह से इसको काड़ करें इसको काड़ करें इस तरह से हमारे पास दो सर्तल कम्प्लीट हो अब हम क्या करेंगे यहां से इस तरह रखेंगे इसको वापस और वापस से इस तरह फ्रोल्ड करेंगे और यहां से हम छोँए इंच पर यहां से लिशान लगा दिजिए और आधा ही आप यहां से लगाद करेंगे इसको इस तरह से हम गुलैव्स में काड़ को अब हम देखें पहले थोड़ा छोटा ही काटीे जरूरत बढ़ेगी तो हम बाद में बढ़ा कर सके हूं इस तरह से हमने ये काट दिए अब हम क्या करेंगे यहां पर चारो तरफ सिलाई लगाएंगे चलिए चारो तरफ सिलाई लगा के दिखाते हैं अब हमने चारो तरफ सिलाई लगा दिए और एक्सा कपड़ा भी काट दिया अब हम यहां पर छोट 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 तो असानी से हमारा पॉल्ड होगा है अब आपने यहां पर इखाटा है यहां से हम इसको पॉल्ड कर दें बड़े अलाम से पॉल्ड हो जाता है इसमें कोई मुश्कल भी नहीं होती है इसको इसको इस तरह से सीधा कर लेंगे दोनों साइब से पफ़र के इसको इस तरह से हम आप चाहें तो प्रेस्ट भी कर सकते हैं चाहे तो इसी तरह से आप रख लिए इस तरह से यह हमारा राउंड जो है सबकर कम्प्रीट हो है यह हमारी जो लेंग है लंबाई चुड़ाई है यह तोटल हमारा देखेंगे पौने साथ के करीव है छे साथ इंच से दो पॉइंट कम है इसी तरह इस साइड भी है यह देखिए इधर भी उतना ही है तो अब हम क्या करेंगे हमने यह जो सिलाई लगाई है हम इस तरह इसके ऊपर रखके यहां पर रख रखके इसके ऊपर अब हम सिलाई लगाई है इस तरह से साथ हुए यहां पर इस तरह सिलाई लगाई चली सिलाई लगा के फिर आपको दिखाते हैं देखे प्रेंट हमने सर्कल बनाए है अगर आपको प्रॉब्लम तो आप यह 3 cm, पर निशान लगाएं, ताकि हमारा जो सर्कल है, वह एक तम सिलाई करने में एक बडाबर आजाएं, इस तरह हम तरह हम इसको रखेंगे इसके उपर, और सिलाई लगाएं, तो हम पूरा 3-3 cm का यहां निशान लगा देते हैं, ताकि सिलाई लगाने में हमको कोई मुश्कल ना हो नहीं तो कई बार क्या होता है यह जो हम मुरूप पर रखेंगे इसको आगे पीछे हो जाते है इस तरह हम पूरे घेर पर इस तरह हम निशान लगा के इसको पूरा सर्पल बना लें अब हम यह दिखे हमारा यह सर्कल बन गया है अब हम इसके उपर रख रख के इस तरह से आप नहीं सर्कल लगाना चाहेंगे तो भी चलता है ऐसा कुछ नहीं है लेकिन सर्कल लगाने से क्या है कि आपको एक दम से बराबर आ जाए इस तरह से हम इसके उपर से लाई लगा के सब्सक्राइब क्या करेंगे इस तरह से दूसरा सब्सक्राइब लगाएंगे इस दूसरा वाला भी लगा के आपको इस तरह दिखाते हैं जो ठीजार करें अब क्या करेंगे यहां से थोड़ा सा काटेंगे ताकि उनको पहनाने में असानी होगी इतना साहिं काटेंगे ताकि कार्णा यहां से आपको पहना सोगे अग्स्रा है हमारा वो सारा निता जाएंगे अब हम यहां पर बैल्ट लगाएंगे उपर देखें बैल्ट के लिए हम यहां पर देखेंगे कर देखेंगे इसलिए हम छे इंच का बैल्ट लगाएंगे इसके लिए हम यहां कर दो इंच का हम यहां चोड़ा देखेंगे यहां से भी दो इंच चोड़ा देखेंगे इस पर इसका से हम रखके काटेंगे यहां से भी हम इसको काटेंगे क्रोस में हम इसको काटेंगे इसको का जा जा वाला देखेंग यह दिखिए हमारा आठ है हम यहां से इसको सीधा सीधा दोनों साइड से काड़ें इसी तरह हम इससाइड भी 5 इंच हम जोटी ते जा रिखेंगे एक इंच हम सुय हम इन साथ से इसके उरपर सीनलगना चिलिए रखेंगे अधर की साइड में से इन अधर कि अधर में प्Eurocell यहां अऑब हम इहां इसको डोरी भी गाल? और यहां और से इस तरह से हम फिया तो भिकारे हम छैनली और हम पर भुद्णाब कंवर सांधे यहां पर चोली के लिए हम यहां पर 6 इंच हम यहां पर कपड़ा लेंगे यहां पर कट़ों और चोली कि यहां पर अम्ड़ी। चुड़ाइश Nowadays इस तरह यहां से फोल्ड करेंगे। और यहां पर हम सिलाईं अब हम इस तरहां से श्राय लगा अब लिए दरसी श्राइय लगा दिए ओ हम यहां इस तरहchangeे इहां से सेंटर पर बहुane हमारे हो जगए अब यहां कि इसके ओपर अब इस तरह रखेंगे और इसjin तरह एक हम सिलाई लगा के दिखके से देके फ्रेंस हमने यहां पर बैल्ट लगा दी इस तरह से हमारी दिखेंगे चोली भी तैयार है यहां जब कानाजी को पहना आएंगे तो यह ऐसे चोली आ जाएंगे अब यह हम पगड़ी बनाएंगे देखें पगड़ी की जैसे हमने इसका पट्टी बनाया था वह सेम पट्टी बनाई है और हम ने यहां पे 5 इंच लंबा लिया है अब हम क्या करेंगे इसको इस तरह पकडेंगे और इस तरह पकड़के जितना काना जी का सेर है यह दिखिश हम इस तरह सेедा हमारे का निका की चोटा सा ही सेर वार конф Marc कर एंदें